नेक्स्ट क्वेश्चन 2014 का सवाल है। Question says a monatomic gas at pressure P having a volume V expands isothermally to a volume 2V and then adiabatically to a volume 16V। सवाल है find pressure of the gas. ये क्या होएगा, गामा हमें दिया हुआ है, हम फाइव बाई थ्री ले सकते हैं यहाँ पे, ठीक है। और अपने ऑप्शन है sixty four P, thirty two P या फिर P बाई सिक्सटी फोर या फिर सिक्सटीन P. नाउ इसको अगर देखेंगे तो पहले हुआ है अपना आइसोथर्मल एक्सपेंशन। सो आपका जो प्रोसेस वन है वो है आपका आइसोथर्मल एक्सपेंशन। उसके बाद अच्छा इसमें हुआ क्या है पहले बात कर लेते हैं, हैविंग volume we expand volume नाले। तो यहाँ पे आपका इनिशियल uh, जो कंडीशन थी वो P नॉट वी नॉट था, ये एक्सपेंड हुआ जहाँ पे आपका P वन और टू we volume हो गया, आपकी सेकंड कंडीशन आ गई, ये यहाँ से यहाँ पहुँचे हम। तो उसके बाद अच्छा इसी प्रोसेस की वो कर लेते हैं। तो आइसोथर्मल क्योंकि आपका प्रोसेस है तो उसमें हम कहेंगे कि P initial V initial will be equal to P final आपका V final. So P initial हो गया आपका P naught, V naught will be equal to P one आपको निकालना है multiplied by two V, which implies P one जो आएगा आपका uh, उसकी वैल्यू हो गई P नॉट बाय टू। ये आपका फर्स्ट कंडीशन के बाद ये आपका pressure हो जाएगा ना। उसके बाद हमने uh, यहाँ पे किया है एक्सपेंशन आपका कौन सा है, adiabatic to volume, second case जो है आपका। राइट, uh, इस केस में जो आपका इनिशियल pressure है वो आपकी इनिशियल कंडीशन जो है यहाँ से आप फाइनल गए हैं। सो इसमें इनिशियल कंडीशन है P वन आपका आ, वो है यानी कि P नॉट बाई टू लिख लेते हैं इसको, और volume आपका टू we है। यहाँ से अब हम पहुँचे हैं किसी pressure फाइनल पे और volume हो गया है आपका सिक्सटीन we पे, और हमें ये बताना है ये pressure फाइनल कितना होएगा। तो इस वाले केस में अगर हम देखेंगे नाउ एडियाबैटिक के केस में हम अपनी जो इक्वेशन लिखते हैं वो हम लिखेंगे यहाँ पे P1 जो आपका इनिशियल कंडीशन है, V to the power gamma will be equal to P two V two to the power gamma. Now initial pressure जो है uh, वो है अपना P नॉट बाय टू और volume जो है अपना वो है two V to the power five by three will be equal to pressure final हमें बताना है कितना होएगा। volume जो हो गया वो हो गया sixteen V to the power five by three, ठीक है। इसमें बस P फाइनल की वैल्यू हमें बतानी है, ठीक है। तो थोड़ा सा मैनिपुलेट करेंगे आंसर आ जाएगा। सो ये हो गया P final will be equal to P naught आपका ये P divided by two multiplied by V तो कैंसिल हो जाएगा, ये बचेगा two to the power five by three divided by sixteen to the power five by three, ठीक है। तो इसको थोड़ा सा मैनिपुलेट करेंगे अपने को आंसर मिल जाएगा। सो इसकी वैल्यू को हम ऐसा लिख सकते हैं, तो ये हो जाएगा, इसको अच्छा ऐसे लिखो, P multiplied by two to the power five divided by sixteen to the power five का क्यूब, क्यूब रूट, और यहाँ पे आपका बाई टू भी आएगा ये, ठीक है। चलो अब इसको अगर देखेंगे तो ये आपका बनेगा, अ, एक टू इसमें से कैंसिल कर सकते हैं, सो इसकी वैल्यू होगी P by two multiplied by ये आएगा आपका one by eight to the power five by three, यानी कि, अ, एट का पहले आप क्यूब लें, एट का क्यूब लेंगे तो वो बनेगा अपना, अ, टू, उसके ऊपर, अ, पावर फाइव कर दें तो वो बन जाएगा थर्टी टू, टू से मल्टीप्लाई होके आपका सिक्सटी फोर बन जाएगा, तो आपका आंसर हो गया P by sixty four. So based on this हम कह सकते हैं कि option number C P by sixty four would be the right answer.